हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे। दोस्तों, आज के video में हम सीखने वाले हैं कि आप अपने आउटलुक में या mail में signature को किस तरह से ऐड करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम समझेंगे कि signature होता क्या है। तो दोस्तों, जब भी हम नए mail करते हैं ना, तो नए mail में नीचे आपकी कुछ डिटेल आते हैं। जैसे यहाँ पे मैंने यहाँ पे नए mail पे क्लिक किया किसी को mail करने के लिए, तो यहाँ पे देखेंगे कुछ आपकी पर्सनल डिटेल यहाँ पे आपको शो होता है, ऑटोमेटिक आता है। तो ये चीज़ इसको हम signature कहते हैं, जिसमें कि आपकी आ, mail करने वाले का नाम, mail करने वाले किस डिपार्टमेंट से बिलोंग करता है वो, कंपनी का लोगो, कंपनी का नाम, कंपनी का address, mobile number, phone number, email ID, ये सारे डिटेल ये signature में हम ऐड करते हैं। और जब भी हम नए mail करते हैं, नए mail पे क्लिक करते हैं, तो ये ऑटोमेटिक आता है। अब जैसे मैंने यहाँ पे नए mail पे क्लिक किया, ये signature आपको आया। दोबारा मैं आपको करके दिखाता हूँ। फिर से मैं यहाँ पे नए mail पे क्लिक किया तो देखेंगे ये signature जो है ना, ये ऑटोमेटिक आ रहा है। तो बेसिकली इस video में हम यही सीखेंगे कि इस signature को कैसे बनाते हैं और कैसे अपने आउटलुक का mail में ऐड करते हैं। तो दोस्तों, video को लास्ट तक जरूर जरूर देखिएगा और चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज़ subscribe the channel और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो दोस्तों, अपने signature ऐड करने के लिए सबसे पहले आपको जाना होगा अपने फाइल पे। जब भी आउटलुक आप खोलेंगे तो ऊपर आपको एक ऑप्शन मिलता है यहाँ पे फाइल का, फाइल पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद नीचे यहाँ पे आएंगे, ऑप्शन का एक लिखा हुआ यहाँ पे मिलेगा आपको, ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। देन उसके बाद ऊपर से सेकेंड नंबर पे जनरल के बाद mail का ऑप्शन है, ठीक है, यहाँ पे mail पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आएंगे क्रिएट एंड मॉडिफाई signature, ठीक है, फॉर मैसेज, ये वाले ऑप्शन पे यहाँ पे आगे signature का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करेंगे। तो जैसे ही क्लिक करेंगे आपको इस तरह का बॉक्स खुलेगा जिसमें कि आप अपने signature को ऐड करते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे जो मैंने मेरे signature शो हो रहा था वही signature यहाँ पे ऐड है, ठीक है। और ये बेसिकली आपको यहाँ पे ऐड करना होता है। अगर जब भी आप mail करते हैं ऑटोमेटिक आप चाहते हैं कि आपकी signature ऑटोमेटिक आपके mail पे नीचे आपकी डिटेल आए, तो उसके लिए यहाँ पे आपको ऐड करना होता है। अब चलिए मैं आपको बता देता हूँ कि किस तरह से आपको ऐड करना होगा। सबसे पहले ऊपर आपको ईमेल आईडी, उस ईमेल आईडी को सिलेक्ट करना है जिस ईमेल आईडी में आप अपने signature को ऐड करना चाहते हैं। तो मान लीजिए मेरे पास जो अकाउंट का एक ईमेल आईडी है जिसमें मेरे को signature ऐड करना है, उसको मैंने सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद यहाँ पे देखेंगे न्यू, डिलीट, रीनेम, ये तीनों ऑप्शन आता है। चाहते हैं तो इसको आप चेंज कर सकते हैं, डिलीट भी कर सकते हैं, न्यू भी बना सकते हैं, बट हमारा बना हुआ तो इसलिए हम इसको छेड़ेंगे नहीं, मैं आपको बेसिकली बता देता हूँ बस, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे आएंगे, ये जो signature है, ये बॉक्स में जो signature हमारा जो शो हो रहा है, ये चीज़ यहाँ पे आपको मॉडिफाई करना है या आपको नए बनाना है। अगर आपका नहीं बना होगा तो ये बिल्कुल ब्लैंक होगा। यहाँ पे आपको टाइप करना होगा, बेसिकली सारे डिटेल को आपको यहाँ पे टाइप करना होगा और टाइप करने के बाद अपने हिसाब से इसमें फ़ॉन्ट वगैरह सेट करना होगा, ठीक है, सारे चीज़ कलर सेट करना होगा, लोगो सेट करना होगा। एक बार बेसिकली आपको सारे चीज़ यहाँ पे आपको मैनुअली टाइप करना होगा। तो मान लीजिए देखिए मैंने यहाँ पे कुछ टाइप कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे टाइप हो रहा है, ठीक है। इस तरह से आपको टाइप करना है। तो जैसे मान लीजिए आप किसी डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं तो सबसे पहले अपना नाम डालेंगे, देन उसके नीचे आपने किस डिपार्टमेंट से बिलोंग करते हैं वो डालेंगे, देन उसके बाद आप कंपनी का कोई लोगो है लोगो डालेंगे, या फिर उसके बाद कंपनी का नाम, कंपनी का एड्रेस वगैरह है वो डालेंगे, ईमेल आईडी कोई एक्स्ट्रा ईमेल आईडी है वो डालेंगे, और उसके बाद नीचे मोबाइल नंबर वगैरह, ईमेल आईडी वगैरह सारी चीज़ डालेंगे। अब जैसे मान लीजिए फ़ॉन्ट वगैरह चेंज करने के लिए सारी डिटेल यहाँ पे आपको ऊपर ही दिखेगा कि कलर चेंज करना है, फ़ॉन्ट सेट करना है या कुछ भी चेंज करना है, स्टाइलिश बनाना है, तो ये देखिए यहाँ पे फ़ॉन्ट भी स्टाइलिश का ये ऑप्शन आता है, इसमें से आप कोई भी सिलेक्ट करके अपने जो signature बनाएंगे उसको स्टाइलिश बना सकते हैं। ठीक है, तो बेसिकली इसमें सारे चीज़ आपको ऐड करेंगे, एक बार आपको ऐड करना है। ठीक है, जब भी आप एक बार ऐड कर देंगे तो आपको जब भी आप किसी को mail करेंगे और नए signature पे क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक आपको ये चीज़ ये चीज़ आपके mail पे ऑटोमेटिक जब भी आप mail करेंगे नए कस्टमर को या किसी भी को आप नए अगर mail बनाते हैं तो उस टाइम जब नए mail पे क्लिक करेंगे तो ये ऑटोमेटिक ये चीज़ आएगा आपके, जो चीज़ आपने इस signature में ऐड करेंगे। ठीक है, तो आपको एक बार प्रॉपर ढंग से अपने जो भी इसमें ऐड करना है, अपने पर्सनल डिटेल या कंपनी का लोगो वगैरह, एड्रेस वगैरह, मोबाइल नंबर, ठीक है, ईमेल आईडी, कोई अदर ईमेल आईडी, तो सारी डिटेल यहाँ पे आप एक बार सेव कर सकते हैं, एक signature में ऐड कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको कभी भी दोबारा आपको ये चीज़ ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप जब भी नए mail पर क्लिक करेंगे किसी को mail करने के लिए, ये चीज़ signature आपके ऑटोमेटिक आपके mail पे आएगा। इसके बाद सारी डिटेल भरने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देना है। जब ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे उसके बाद दोबारा से यहाँ नीचे ओके पे क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद ये आपका जब नए mail पर क्लिक करेंगे तो ये signature जो है वो आपको mail पे दिखने लगेगा। तो इस तरह से आप अपने आउटलुक और ईमेल में अपने signature को ऐड कर सकते हैं और खूबसूरत अपने ईमेल आईडी को बना सकते हैं। तो आई होप कि आप लोगों को video पसंद आया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट video में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।